Hi future officers, I welcome you all back to AVKS Academy. Hopefully आपका प्रिपरेशन बहुत ही ठीक ठाक चल रहा है एंड इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं a very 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 important topic जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं, that is report writing के बारे में। REPORT WRITING के एक 25 most expected, uh, topics, 25 most expected topics आज हम आपके सामने लेके आए हैं। सो ये टॉपिक सारे आज हम बताएंगे। इसके साथ साथ इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। AVKS academy का टेलीग्राम चैनल है जो डिस्क्रिप्शन के नीचे उसका लिंक हम प्रोवाइड कर देंगे, वहां पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसका जो है पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो आज हम a total of 25 most important report writing topics आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो पेपर 2 में REPORT WRITING आपको टोटल 20 मार्क्स का आता है, ठीक है। दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ईच क्वेश्चन कैरीज 10 मार्क्स, ठीक है, 10 10 मार्क्स होता है, 20 मार्क्स है मैक्सिमम। यहाँ पे आउट ऑफ 10 आप 6 मार्क्स, ठीक है, 6 आउट ऑफ 10 स्कोर करने का चांस है, 6 आउट ऑफ 10 स्कोर करने का चांस है। तो REPORT WRITING एक तरफ से बोलने से it is easy when you know the topic, और इसके उतना हार्ड नहीं है अगर आप टॉपिक के बारे में जानते ही नहीं हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एबीजी शिपयार्ड स्कैम कितने लोग को पता है? आप जस्ट जेन्युइनली आप बस कमेंट करो कितने लोग को पता है। अगर ये टॉपिक के बारे में आपको पता नहीं है, आप सिंगल पॉइंट भी यहां पे नहीं लिख सकते हो। सिंगल पॉइंट क्या है, कब हुआ है, कितने क्रोर्स का स्कैम है, तो एक सिंगल पॉइंट भी यहां पे नहीं लिख पाओगे। अगर आपको टॉपिक के बारे में पता है, you will write in and out, पूरा आप लिख के आओगे, एटलीस्ट कुछ ना कुछ तो आप लिख के आओगे, मार्क्स डेफिनेटली आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर टॉपिक के बारे में पता नहीं है देन आपको यहाँ पे मार्क्स नहीं मिलने वाला। तो उसी के पॉइंट ऑफ व्यू आज हम आपके सामने 25 टॉपिक्स लेके आए हैं। टॉपिक्स के साथ साथ लास्ट में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि REPORT WRITING का बेसिकली फॉर्मेट क्या होता है, REPORT WRITING आपको प्रेजेंट करना कैसे है, वो भी आज हम ये पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना है। जो भी आपके डाउट्स है आप कमेंट कर सकते हो, कमेंट करके पूछ सकते हो, वीडियो को शेयर करना है एंड अभी तुरंत ही वीडियो को लाइक करो ताकि और भी ऐसे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और भी रिविजन टॉपिक्स जो भी है आपके सामने हम लेके आते रहेंगे। सो वीडियो आगे बढ़ने से पहले आप सबके लिए अनाउंसमेंट है, AVKS का पेपर 2 बुक ऑलरेडी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने परचेस कर लिया है, ठीक है। AVKS का पेपर 2 बुक जो CAPF 2022 exam के लिए है, बुक का टोटली आउट ऑफ स्टॉक है, मतलब सारे बुक्स जो है ऑलरेडी स्टूडेंट्स परचेस कर लिए हैं। तो हमने क्या किया है, ई बुक लॉन्च किया है, ठीक है, मतलब पेपर 2 बुक का ई बुक, मतलब आप इसको, अ, मतलब ई बुक परचेस करके पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो, पीडीएफ आप प्रिंट आउट भी ले सकते हो, वो सुविधा हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो एक सेकेंड, सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ई बुक का, अ, जो ये, अ, मतलब, अ, एसेस हो या आर्गुमेंट, ये इंडेक्स है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, यहाँ पे एसेस हैं, ठीक है। एसेस ऑलमोस्ट ऑल 76 है, इसके अलावा और भी अपडेटेड टॉपिक्स आपको मिलेंगे एंड आर्गुमेंट राइटिंग है, ठीक है।
जिसमें ऑलमोस्ट ऑल 35 टॉपिक्स है, REPORT WRITING है, ठीक है। आज जो भी हम रिपोर्ट भी डिस्कस करने वाले हैं सारे इसमें है और एक्स्ट्रा भी है। एंड ये रहा आपका पीडीएफ, आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो, हिंदी मीडियम में भी ये अवेलेबल रहेगा। सो, ये आपके रिवीजन के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, रिवीजन के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। काफ़ी सारे पॉइंट्स यहाँ पे कवर्ड है, आपके पॉइंट्स और ये बुक में जो पॉइंट्स है दोनों मिला के आप अपना एस्से जो है फ्रेम कर सकते हैं, एसे हो या REPORT WRITING हो, तो पूरा यहाँ पे आपका डाउट जो है क्लियर हो जाएँगे। सो ये 25 टॉपिक सारे आपको प्रिपेयर करना है, एक भी टॉपिक आपको स्किप नहीं करना है। ये REPORT WRITING के साथ साथ आपके आर्गुमेंट और एसे में भी हेल्प करेगा, ठीक है। सो कंटेंट काफ़ी यूजफुल रहेगा, आप जो भी यहाँ पे टॉपिक प्रिपेयर कर रहे हो that will be useful for essay as well as your argument writing, ठीक है। REPORT WRITING तो, uh, के लिए तो कैसा भी यूजफुल है ही है। तो आज का फर्स्ट टॉपिक देख सकते हो, प्रोटेस्ट्स अक्रॉस इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप agniveer के बारे में डिस्कस कर सकते हो। सो डायरेक्टली ये समझ लो इनडायरेक्ट टॉपिक है, लेकिन ये इसको आपको कनेक्ट करना है agniveer के साथ। Floods in Assam and Bihar most important topic, Sri Lankan economic crisis, operation Ganga, ground water depletion, disinvestment, privatisation के बारे में, next Russia Ukraine war, next आ गया बॉर्डर डिस्प्यूट्स, इंटरनल भी देखो एक्सटर्नल भी देखो। Next heat waves, India's green hydrogen policy, future of cleaner technologies, global food assistance, ठीक है, इंडिया टू श्रीलंका, अफगानिस्तान, तो ये सारा आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है। यूक्रेन के लिए भी मेंशन कर सकते हो फूड असिस्टेंस के regarding. And Tapi Narmada project के बारे में रिसेंटली काफ़ी सारे प्रोटेस्ट्स हो रहे थे, तो वो भी यहाँ पे आप आ, मतलब इंक्लूड कर सकते हो। रेजिंग रोड एक्सीडेंट्स, इसके बारे में आपको लिखना है, ये कॉमन टॉपिक है। Fire safety measures recent times में काफ़ी हॉट टॉपिक है ये। नेक्स्ट क्लाइमेट चेंज के बारे में आपको यहाँ पे आ, लिखना है। नेक्स्ट गगनयान के बारे में, semiconductor world very important, semiconductor crisis जो चल रहा था उसके बारे में, सागरमाला प्रोग्राम के बारे में यहाँ पर दे, देना है, इंपॉर्टेंट ये भी है Sagarmala project. Next pollution based debts in India, ठीक है, ये भी आपको टॉपिक नोट डाउन करना है। Next net zero by two मतलब C O P twenty six, COP twenty six. Next आज़ादी का अमृत महोत्सव इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। आज़ादी का अमृत महोत्सव में क्या क्या लिखोगे, मतलब जो भी रिसेंट प्रोग्राम्स हो रहे हैं उसके रिगार्डिंग, ठीक है, तो पूरा यहाँ पे आप मेंशन करोगे, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका आंसर चेंज हो जाना चाहिए, लेकिन आपको प्रिपेयर करना है पूरा, ठीक है। नेक्स्ट द रोड ऑफ मतलब इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स के बारे में यहाँ पे आपको पूछा गया है। नेक्स्ट एबीजी शिपयार्ड स्कैम के बारे में नेक्स्ट आपको पूछा गया है। अगर दूसरे और कोई भी स्कैम्स के बारे में पूछते हैं तो आप जो भी ने, नेशनली जो भी बिगेस्ट स्कैम्स है वो सारे आप पढ़ के जाओ, ठीक है, उसमें सारे कवर हो जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ऐसा भी आ सकता है, स्कैम्स इन इंडिया, raising scams in India, growing scams in India, ठीक है, तो ये भी आप देख सकते हो। टेम्पल आइडल डिस्प्यूट्स, ठीक है, टेम्पल आइडल्स का भी रिसेंटली डिस्प्यूट्स जो है देखने को मिला है, वो भी यहाँ पे आप प्रिपेयर कर सकते हो as a part of report writing topic, ठीक है। तो REPORT WRITING में सारे टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करना है। इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ पे आपको प्रोवाइड हो जाएगा। ओके, अभी तक हमने टॉपिक्स देखा है और अभी हम ये डिस्कस करेंगे कि बेसिकली REPORT WRITING का फॉर्मेट क्या है, ठीक है। वेरी सिंपल है, ध्यान से एक दो मिनट सुनो, आपको फॉर्मेट के बारे में क्लियर आइडिया आ जाएगा। नेक्स्ट और एक वीडियो में हम एग्जाम्पल के तौर में आपको समझाएँगे। Format is very very simple. काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इसको थोड़ा हार्ड समझते हैं या समझते नहीं है, लेकिन लेकिन इट्स वेरी सिंपल, एक बार देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। First of all report writing का एक हेडिंग होता है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल हेडिंग होता है, हेडिंग के बाद एक लाइन आप गैप दोगे, यहाँ पे आपको नेम देना है, नेम आपको लिखना नहीं है, एक्स वाई जेड या करस्पॉन्डेंट वाटर इट में भी आप लिख सकते हो, आपका नेम आपको यहाँ पे नहीं देना है। उसके बाद प्लेस, ठीक है, उसके बाद डेट, डेट देना है। प्लेस, प्लेस आप कोई भी देख सकते हो, आपका मर्जी। आ, समझ लो कोई अगर कर्नाटका में, ठीक है, कोई इशू चल रहा है तो कर्नाटका का लिखो, एपी में कोई इशू चल रहा है एपी लिखो, दिल्ली में कोई इशू चल रहा है दिल्ली लिखो, ठीक है। तो प्रेफरेबली अगर कोई आपको पता नहीं है तो दिल्ली आप लिख सकते हो, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन, ठीक है, सो वो दिल्ली ब्रॉडकास्टिंग एंड कम्युनिकेशन दिल्ली में है, तो दिल्ली में आप यहाँ पे प्रेजेंट कर सकते हो। नेक्स्ट डेट यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है, एग्जाम का डेट लिखो, उसके बाद वाला कभी मत लिखना, जो भी है पहले डेट लिखो, एग्जाम या उससे पहले का डेट लिखो। उसके बाद आएगा सब्जेक्ट। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपके टू ऑप्शंस है, आइदर गो विथ हेडिंग और सब्जेक्ट, दोनों में से कोई ना कोई एक आपको प्रेजेंट करना है। आप सब्जेक्ट लिखो या हेडिंग लिखो, दोनों में से कोई ना कोई एक। सब्जेक्ट भी आप यहाँ पे लिख सकते हो अगर आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हो, देन उस केस में नेम, प्लेस, डेट, सब्जेक्ट। उसके बाद आपको मेन कंटेंट जो होता है वो चार पैरास में डिवाइड करना है। ऐसा नहीं कि एक ही पैरा में पूरा नहीं, आपको चार पैरा में डिवाइड करना है। एक एक पैरा का एक एक मतलब एक पर्टिकुलर मोटो होना चाहिए, एक एक पैरा का एक एक मोटो होना चाहिए। And this particular report writing should be written in past tense. आपको पास्ट टेंस में REPORT WRITING लिखना है, फ्यूचर टेंस या प्रेजेंट टेंस में नहीं लिखना है। अगर कुछ स्टेटमेंट है, कोई ऑफिशियल्स का स्टेटमेंट है, समझ लो आप कोई फ्यूचर मतलब कोई सजेशन दे रहे हैं या कोई ओपिनियन दे रहे हैं, तो ओपिनियन कभी भी खुद का नहीं होना चाहिए। Opinion should be someone officials का ओपिनियन होना चाहिए। कोई ऑफिशियल का स्टेटमेंट यहाँ पे आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं या दे सकते हैं, ठीक है। सो पास्ट टेंस में होना चाहिए। Report writing is nothing but you are a reporter, जो भी वहां पे इंसिडेंट हुआ है वो डायरेक्टली यहाँ पे आप प्रेजेंट कर रहे हो, इसमें कुछ एडिशनली ऐड नहीं करोगे, इसको निकालोगे भी नहीं, जो वहां पे हुआ है वही बस यहाँ पे आप प्रेजेंट करोगे, ठीक है, समझ में आ गया ना। तो उसका मतलब क्या है, आपका ओपिनियन, आपका सजेशन, आपका conclusion, what are it may be, यहाँ पे नहीं देना चाहिए। तो ये स्ट्रिक्टली आपको अवॉइड करना है। ओपिनियन, सजेशन या कंक्लूजन बोलते हैं बेसिकली, या वे फॉरवर्ड समझ लो, या स्ट्रिक्टली REPORT WRITING में आपको देना नहीं है। Report writing should be in the past tense, no conclusion और नो वे फॉरवर्ड दे सकते हो, provided it should be a statement of some officials. कोई ऑफिशियल्स का स्टेटमेंट है देन आप वहां पे प्रेजेंट कर सकते हो। तो फिर से बता दूंगा, हेडिंग देना है, हेडिंग या सब्जेक्ट what are it may be, उसके बाद नेम देना है, नेम आपका नाम नहीं लिखना है, एक्स वाई जेड लिखो, एबीसी लिखो या करस्पॉन्डेंट लिखो, Hindu correspondent, what are it may be आप लिख सकते हो। प्लेस आपको लिखना है, डेट लिखना है, ठीक है। प्लेस आपका मर्जी, प्रेफरेबली दिल्ली लिखो, आपको अगर कुछ आइडिया नहीं है। देन उसके बाद सब्जेक्ट, ठीक है, उसके बाद आपको मेन कंटेंट में आ जाना चाहिए। कंटेंट पूरा खत्म होने के बाद आपको रेफरेंस देना है, ठीक है। रेफरेंस तभी देना है जब आप जन when you are very much sure, आप बहुत ही श्योर हो वहीं से आपने कंटेंट लिया है, उसी केस में आपको रेफरेंस देना है। रेफरेंस इज ऑप्शनल, ठीक है, रेफरेंस इज ऑप्शनल। रेफरेंस तभी देना है if you are very much sure. हमने काफी सारे स्टूडेंट्स को देखा है जो रेफरेंस देते हैं, दी हिंदू लिख देते हैं, पीआईबी लिख देते हैं और काफी सारे लिख देते हैं, लेकिन ऐसा देखो वो फॉर्मेलिटी में लिखना नहीं, अगर सही में वहां से आपने कंटेंट दिया है तभी जाके आपको वहां से अ, जो है, अ, मतलब दी हिंदू हो या पीआईबी हो, what are it में भी जो भी आपने आर्टिकल रेफर किया है वो आर्टिकल यहाँ पे लिख सकते हो। होपफुली यहाँ तक आपको पूरा समझ में आ गया है। एंड कुछ भी डाउट है आप कमेंट करो, डेफिनेटली मैं आंसर करने का ट्राई करूंगा। एंड, uh, ठीक से प्रिपेयर करते रहो, ठीक से रिवाइज करते रहो, and we will be, uh, engaging you with new and, uh, very, uh, useful content. And thank you very much. Jai Hind.